Well, in this video we are going to learn about uh, this article 2.7.3। हम इस आर्टिकल 2.7.3 के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि जो इसमें समझाया गया है। देखिए, इसमें हम बात करेंगे कि rules for determining the uncertainty in the result of arithmetic calculation. यदि आप कोई एक अरिथमेटिक कैलकुलेशन करते हैं, प्लस करते हैं, माइनस करते हैं, गुणा करते हैं, भाग करते हैं, तो उसमें अनसर्टेनिटी को हम कैसे डिटरमिन करते हैं, तो ये हम इसमें सीखने की कोशिश करेंगे। तो उसके अलग-अलग स्टेप होंगे, हम स्टेप बाय चलने की कोशिश करते हैं। देखिए, the rules for determining the uncertainty और the error in the number, एक नंबर में और measured quantity in the arithmetic operation can be understood from the following example. तो इसके लिए हम एक एग्जाम्पल का चयन करते हैं। मान लिया जाए आपके पास कोई एक रेक्टेंगुलर शीट है और उसकी कुछ एक लेंथ है और उसकी कुछ एक ब्रेथ है। और देखिए, जो लेंथ है वो है 16.2 सेंटीमीटर और जो ब्रेथ है वो 10.1 centimetre. So there are three significant figures. अब लेंथ में भी तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं और ब्रेथ में भी तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। हमें हम इसमें जानने की कोशिश करेंगे कि इसकी परसेंटेज एरर, एरर जो है वो किस तरीके से हम इसको कैलकुलेट करते हैं। ओके, हम, अ, जो, अ, डिस्कशन है उसको हम शुरू करते हैं। ये देखिए, ये रहा हमारे पास कोई, अ, पार्ट नंबर वन की हम बात करते हैं। हमारे पास जो है लेंथ, लेंथ दी हुई है 16.2, 16.2 और प्लस माइनस। अब ये देखिए, ए-, एक डेसिमल प्लेस तक लेंथ को लिखा गया है, इसका मतलब इसका जो लीस्ट काउंट होगा वो सिर्फ वन डेसिमल प्लेस तक होगा। अब इसमें जो, अ, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, ये जो लेंथ है वो L plus minus delta L की फॉर्म में है। और यदि हम इसमें से परसेंटेज एरर, यदि ये एरर है, या तो आप, इसका मतलब क्या हुआ, या तो आप 16.2 से कुछ ज़्यादा माप सकते हैं या फिर कुछ कम माप देते हैं। इसमें हम यदि देखें कि यदि इसका जो लीस्ट काउंट है वो इस ऑर्डर का है तो परसेंटेज एरर इसमें क्या हो सकती है। तो परसेंटेज एरर यदि हमें निकालना है, अब आप देखिए percentage error in L, length में परसेंटेज एरर क्या आएगी, तो परसेंटेज एरर जो है उसका फार्मूला होता है delta L upon L into hundred. तो यहाँ से आ जाएगा डेल्टा एल है 0.1 और जो लेंथ है वो है 16.2, और इसको आप यदि 100 से मल्टीप्लाई करते हैं, 100% से मल्टीप्लाई करते हैं, तो आपके पास आंसर आता है 0.6%। इसका मतलब क्या हुआ, यदि आप लेंथ को मेजर करते हैं, जो 16.2, अ, सेंटीमीटर आप माप रहे हैं, उसमें उसको मापने में आप इतनी गलती कर सकते हैं, या तो आप 0.6% ज़्यादा माप देते हैं या फिर आप 0.6% कम माप देते हैं। तो ये तरीका रहेगा हमारा कि हम किस तरीके से एरर को डिटरमिन करते हैं, परसेंटेज एरर को डिटरमिन करते हैं। इसी तरीके से हम उसी रेक्टेंगुलर शीट की, अ, ब्रेथ के बारे में बात करते हैं। ये देखिए, सिमिलरली हम ब्रेथ के बारे में बात करते हैं।
तो जो शीट की जो ब्रेथ होगी उसको हम लिखते हैं ब्रेथ इज़ इक्वल टू, ऐसे लिखते हैं B is equal to this is 10.1 and plus minus 0.1%, right. अब इसमें जो परसेंटेज एरर इन ब्रेथ होगा हम ऐसा लिखते हैं percentage error in breadth in B, वो क्या होगा, this is equal to delta B upon B cross 100% हो जाएगा। तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं, डेल्टा बी है 0.1 और बी क्या है, this is 10.1, this is cross 100%, so it is equal to now ये 1% आएगा, दिस इज 1%। अब हमने देखा कि यदि हम एक इंडिविजुअल क्वांटिटी को मापते हैं तो इसमें यदि लेंथ में प्लस माइनस इतना है तो उसमें परसेंटेज एरर आती है 0.6%। दूसरे केस में हम देखते हैं कि जब हम ब्रेथ को मापते हैं, जिसको हम ऐसे ले सकते हैं B plus minus delta B, तो उसमें रिलेटिव परसेंटेज एरर आती है 1%। अब हम आगे चलते हैं, देखिए ज़रा इसको ध्यान से देखिए, इसको इक्वेशन नंबर हम 1 मानते हैं और इसको हम इक्वेशन नंबर 2 मानते हैं। अब हम लेंथ और ब्रेथ को जब हम कंबाइन करते हैं, ये देखिए इससे हम यदि एरिया निकालते हैं तो वो होगा लेंथ इनटू ब्रेथ, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया आएगा। अब आप इसको यदि ऐसा लिखें, ये आएगा L plus minus delta L और B plus minus delta B। अब हम ये देखेंगे कि यदि लेंथ में परसेंटेज एरर थी 0.6% और ब्रेथ में एरर थी 1%, तो जब हम इनका एरिया निकालते हैं तो फिर ये जो परसेंटेज एरर है वो कैसे कंबाइन होती है। तो जब हम लेंथ इंटू ब्रेथ करेंगे तो जो, अ, इसका एरिया आएगा उसमें जो एरर, अ, इंट्रोड्यूस होगी वो किस तरीके से होगी, तो लेंथ को आप लिख देंगे 16.2 सेंटीमीटर, राइट, और जो ब्रेथ को आप लिख देंगे 10.1 सेंटीमीटर, ओके, ये पार्ट मल्टीप्लाई हो जाएगा, बट जो परसेंटेज एरर होगी वो ऐड हो जाएगी। You know it, उसका फार्मूला हमारे पास होता है डेल्टा एल अपॉन एल और ये मात्र प्लस होगा यहाँ delta B upon B. So this answer will be, uh, 163, इसको गुणा करेंगे तो हमारे पास आएगा 163.62 plus minus, uh, 2.6 centimetre square. और यदि हम इसको राउंड ऑफ करके लिखने की कोशिश करें तो हमारा फाइनल रिजल्ट जो एरिया का है वो कुछ इस तरीके का होना चाहिए, 164 प्लस माइनस 3 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो मतलब जो आपका एरिया है वो उसके इस तरीके की कुछ वैल्यूज़ हो सकती हैं। जब आप 164 को मापेंगे तो या तो आप इसको 161 सेंटीमीटर माप देंगे या फिर आप इसको 167 सेंटीमीटर माप देंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर माप देंगे।
So it will fluctuate between the two. या तो आप इतना कम माप सकते हैं या फिर आप इतना ज़्यादा माप सकते हैं। तो ये यहाँ हमने सीखा क्या, इसको आप देख लीजिए। लेंथ को आप सिंगली यदि मेजर करते हैं तो परसेंटेज एरर 0.6% आता है। यदि आप ब्रेथ को सिंगली मेजर करते हैं तो 1% आपका जो है एरर आता है। पर यदि आप इनको कंबाइन करते हैं, मीन्स मल्टीप्लाई करते हैं, तो जो परसेंटेज एरर है वो ऐड हो जाता है। ये हमने यहाँ से सीखना था। अब हम चलते हैं इसके पार्ट टू में और ब्लैक बोर्ड के दूसरे पेज में। हमारे पास डिस्कशन का जो सेकंड पार्ट है वो उसमें ये कहा गया है कि if a set of experimental data is specified by n significant figures, यदि मान लो आपके पास जो डाटा आपने चूज़ किया है मल्टीप्लाई करने के लिए, डिवाइड करने के लिए, किसी भी तरीके का डाटा हो सकता है, वो लेंथ का हो सकता है, ब्रेथ का हो सकता है, एरिया का हो सकता है, वॉल्यूम का, किसी भी क्वांटिटी का हो सकता है। तो जब आप उसका रिजल्ट निकालेंगे तो उसका this result is accompanied by it is combining the data will also be below to n significant figures. यदि आपके डाटा में जैसे आपने लेंथ लिया ना, लेंथ में आपने लिख दिया जैसे 1.02 centimetre, so if this much is the length, if this much is the length and then uh, B is uh, it is uh, 1.02, this is also the breadth, so ये भी तीन सिग्निफिकेंट डिजिट तक है। तो हमारा कहने का मतलब ये है कि जब हम इससे एरिया निकालेंगे, that is length into breadth, so it should be of the same range, वो भी थ्री सिग्निफिकेंट डिजिट्स तक ही होगा। uh, ये इससे सीखने वाली बात है। But will try to expand our discussions to the next level and which is कि यदि आप सब्ट्रैक्शन करते हैं तो ये जो रूल है वो नहीं लगेगा। फॉर एग्जांपल आपके पास एक नंबर है एन वन, इसको हम लिखते हैं this is the mass, mass twelve point, हम इसको ऐसे लिखते हैं, ज़रा कुछ ऐसा करते हैं, हम इसको मास को लिखते हैं। फॉर एग्जांपल आपके पास एक मास है M one, that is twelve point nine gram, और जो दूसरा मास है आपके पास M two, that is seven point zero six gram. अब आप यहाँ क्या देखते हैं कि इसमें जो लीस्ट काउंट है मास का वो है 0.1 ग्राम, और यहाँ जो लीस्ट काउंट है मापने के लिए वो है 0.01 ग्राम। Now see here, यहाँ जो लीस्ट काउंट है वो है 0.1 ग्राम, और यहाँ जो मेजरिंग आपका डिवाइस है उसका जो लीस्ट काउंट है 0.01 ग्राम है। ओके, जब आप इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे, आप फॉर एग्जांपल आप इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे ना, हमने यदि मान लो डेल्टा एम कैलकुलेट करना है, that is M one minus M two, that is a question here. तो आप इसको ऐसा करिए, it is twelve point nine gram minus seven point zero six gram.
ना if you will subtract it what will happen, ये आएगा फोर और यहाँ आएगा एट, this is point five. तो अब आपको लगता है कि ये आंसर ऐसे लिखा जाना चाहिए, बट हमने प्रीवियस टेक्स्ट में ये पढ़ा कि यदि हमारे पास ऑब्जर्वेशन में यहाँ तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं और यहाँ भी तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, तो आपका जो आंसर है वो तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स में ही रहना चाहिए। आप यहाँ देखिए, इस टेक्स्ट को पढ़िए ध्यान से कि if the set of experimental data is specified to some n significant figures, यदि आपका जो डाटा है, जैसे हमारे पास मास का डाटा है एम वन और एम टू है, यहाँ हमारे पास एम वन देखिए जरा क्या है, ट्वेल्व पॉइंट नाइन ग्राम, तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स। एम टू जो है उसका डाटा है सेवन पॉइंट जीरो सिक्स ग्राम, तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स। अब इन जो डार्क हैं, जो बोल्ड लेटर्स में जो सेंटेंस लिखा है उसमें कहा गया कि यदि तुम एम मतलब इस डाटा से कोई रिजल्ट निकालते हो तो उसमें तीन ही सिग्निफिकेंट जो फिगर्स हैं वो रहनी चाहिए। पर हम यदि इसी लॉ को सब्ट्रैक्शन के केस में लगाएँ तो ऐसा संभव नहीं होगा। आप यहाँ देखें, यदि आप इसमें से डेल्टा एम निकालते हैं तो उसका आंसर यहाँ आता है घटाने के बाद 5.84 gram, but it is not, it will not be like that, क्योंकि यहाँ सिग्निफिकेंट फिगर का लॉ नहीं लगेगा, इसमें लगेगा number of least decimal point. तो इसके लीस्ट डेसिमल पॉइंट देखिए एम वन में कितने हैं, ओनली वन। सो हमारा जो फाइनल रिजल्ट आएगा delta M, this should be 5.8 gram only. So यहाँ से आपको ये सीखना है कि सब्ट्रैक्शन और एडिशन के जो लॉज होते हैं वो डिफरेंट होते हैं in comparison to the other operations, right. So now will move to the next page. अब नेक्स्ट हमें जो लर्न करना है वो ये पॉइंट है कि यदि आप एक रिलेटिव एरर निकालते हैं, the relative error of a value of number specified to significant figures, एक कोई नंबर है जिसकी अपनी कुछ एक सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, हम एग्जाम्पल से आपको एक्सप्लेन करेंगे। वो ना केवल इसके ऊपर डिपेंड करता है, उसका जो रिलेटिव एरर जो है वो नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स पर ही डिपेंड नहीं करता, बट वो नंबर के ऊपर भी डिपेंड करता है कि कौन से नंबर की आप रिलेटिव एरर निकाल रहे हैं। हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, एक जो आपके पास डाटा है उस डाटा में नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स कितनी है, दूसरा उस डाटा में आ, उस, उस जो डाटा है उसका नंबर कौन सा आपने चूज़ किया, जो डाटा का अपना नंबर इटसेल्फ क्या है। तो जब आप रिलेटिव एरर निकालेंगे तो वो ना केवल नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स के ऊपर डिपेंड करेगा, पर वो आपने नंबर कौन सा चूज़ किया है जिसकी रिलेटिव एरर आपने निकालनी है वो इस बात के ऊपर भी डिपेंड करेगा। इसको हम एग्जाम्पल के साथ आपको समझाने की कोशिश करते हैं। ये देखिए आपके पास नंबर है फॉर एग्जांपल आपके पास एक मास है, हम इसको मास को एम वन कह देते हैं और मास आपके पास 1.02 ग्राम और इसमें जो प्लस माइनस जो आप गलती करके या तो थोड़ा कम या फिर थोड़ा सा ज़्यादा उसको मेजर कर देते हैं, क्योंकि मैं इसको ऐसे ले सकता हूँ M plus minus delta M, okay. तो ये थोड़ा ज़्यादा कभी आप मेजर कर लेते हैं, कभी थोड़ा कम मेजर कर लेते हैं। इसमें सीखने वाली बात क्या है, इसमें जो नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं वो तीन हैं, number of significant figures are here three, और जो आपका मेजरिंग डिवाइस है उसका जो लीस्ट काउंट है वो है point zero one gram, right. तो गलती की जो संभावना है वो up to two decimal point हो सकती है, राइट। सो दूसरा केस है हमारे पास, इसमें हम यदि देखें, अब इसको पहले रिलेटिव एरर इसकी मापते हैं, द रिलेटिव एरर, फिर हम नया नंबर चूज करेंगे, the relative error in 1.02 ग्राम। जब आपने 1.02 ग्राम को मेजर किया तो उसमें रिलेटिव एरर कितनी आई, आपका जो मेजरिंग डिवाइस जो था उसकी वजह से point plus minus one, this is delta M, इसका फार्मूला होगा delta M upon M into hundred percent. यही है रिलेटिव एरर निकालने का फार्मूला। तो यहाँ लिख दीजिए आप, आपके पास आ जाएगा delta M, this is plus minus zero point zero one gram, okay, divided by mass is one point zero one gram जिसको आप तोलने के लिए चले थे, और ये आ गया आपके पास हंड्रेड परसेंट। आप देखिए ज़रा आपके पास आंसर आया प्लस माइनस वन परसेंट। मतलब यदि आप एक मेजरिंग डिवाइस जिसका लीस्ट काउंट 0.01 ग्राम है उससे आप 1.02 ग्राम एक मास को तोलते हो, यहाँ से ऐसे सीखिए, आपके पास जो मेजरिंग डिवाइस है वो कम से कम इतना माप सकता है, 0.01 ग्राम की जो स्केल से माप सकता है, और यदि आप उससे 1.02 ग्राम के एक मास को तोलते हो तो जब आप इसको तोलने लगेंगे तो आपका जो आंसर होगा उसमें या तो आप 1% ज़्यादा तोल देंगे या फिर 1% कम तोल देंगे, ठीक है। ये हम यहाँ से समझते हैं। अब हम अपना जो ये बोल्ड फेस लेटर हैं इनसे जो समझाने की कोशिश की गई है उसके लिए हम क्या करते हैं, एक मास और लेते हैं। देखिए इसका जो सेकंड पार्ट है, हम मास को अब शिफ्ट कर देते हैं। अब हम मास चूज़ करते हैं, लाइक लाइक बाइस हमारे पास है। अब हम मास क्या करते हैं, चूज़ करते हैं। इसमें मास जो है हमारे पास है 9.89 ग्राम, इस मास को तोलना है हमने, ओके। ध्यान देने वाली बात है, हमने इसमें नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स फिर दोबारा तीन ही रखी। 1.02 में आप देखिए इसमें भी number of significant figures three थी, हमने इसमें भी number of significant figures three ही रखी। अब जरा देखिए इसमें जो मापने वाला डिवाइस है उस उसका जो लीस्ट काउंट है वो फिर दोबारा उतना ही है।
वो सेम डिवाइस से आप माप रहे हैं। ये देखिए, ये मेजरिंग डिवाइस जो है इसका लीस्ट काउंट उतना ही है जितना आप पहले आपके पास था। पहले भी आपका जो आपके पास जो लीस्ट काउंट था वो 0.01 ग्राम था, यहाँ भी जो लीस्ट काउंट आपके मेजरिंग डिवाइस का 0.01 ग्राम है। पर अब जरा इस केस में हम रिलेटिव एरर जरा माप के देखते हैं। देखिए अब रिलेटिव एरर इन, हम यहाँ लिखते हैं, अ, relative error in, uh, percentage relative error in M two. अब एम टू में परसेंटेज रिलेटिव एरर क्या होगी, plus minus, now it is delta M two, या एम वन लिख देते हैं, delta M two upon M two cross one hundred percent. तो यहाँ लिखिए, अब अनदर मास है, ये आपके पास न, सॉरी, अ, ये हमारे पास रहेगा, अ, ये हमारे पास मास है, सॉरी डेल्टा एम हमारे पास 0.01 gram divided by, uh, 9.89 gram cross 100%। तो इसको यदि हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास आता है प्लस माइनस 0.1%। आपने देखा इसमें हमने क्या सीखा, number of significant figures 3, least count 0.01। दूसरे केस में देखिए number of significant figures 3, least count same. आपने पहले केस में देखा एरर आई प्लस माइनस 1%, दूसरे केस में देखा एरर आई 0.1%। आपने यही यहाँ से सीखना था कि यदि रिलेटिव एरर हम किसी एक मेजरमेंट की निकालते हैं तो उसमें ना केवल ये काउंट करता है कि नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स कितनी, कितनी है। अब देखिए इन दोनों केसेस में number of significant figures 3 है, बट ये क्वांटिटी 1.02 ग्राम है और ये क्वांटिटी मास की 9.89 ग्राम है। तो ये जो रिलेटिव एरर कितनी आएगी वो डिपेंड करता है कि आपने क्वांटिटी कौन सी चूज़ की हुई है। यही हमने यहाँ से सीखना था। ओके, अब हम अपने डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। दोबारा फिर से हम बोल्ड फेस लेटर के ऊपर अपना ध्यान लगाते हैं। सो, इसमें अब कहा गया कि जब आपने इंटरमीडिएट रिजल्ट, आप कोई एक लंबा कोई, अ, कैलकुलेशन कर रहे हैं, ठीक है, आपने जो सवाल लिया उसको सॉल्व करना शुरू कर दिया, फिर आपने, अ, उस मेजरमेंट में जब कई बार वो प्लस होती हैं, कई बार माइनस होती हैं, अ, कई बार मल्टीप्लाई होती हैं, कई बार डिवाइड होती है, तब जा, जाकर कहीं आप लास्ट रिजल्ट तक पहुंचते हैं। तो इसमें कहा गया कि यदि आप मल्टी स्टेप कंप्यूटेशन करते हैं तो आपने उस केस में क्या करना है कि आपने एक सिग्निफिकेंट फिगर ज़्यादा लेनी है। जो जितना आप फिगर्स ले सकते हैं उसे मल्टी स्टेप कैलकुलेशन में जब आप इंटरमीडिएट स्टेप को आप फॉलो करते हैं तो आपने एक जो है, अ, सिग्निफिकेंट फिगर्स को ज़्यादा लेना है और इसको हम जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं। देखिए, हम एक एग्जाम्पल से चलते हैं, हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि जब हमने मल्टी स्टेप कैलकुलेशन करना हो so we have to go for one more, one more significant figure, right. देखिए, हम एक उदाहरण के लिए हम एक नंबर चूज करते हैं। हमारे पास एक नंबर आ गया एन, जिसको हम लिख देंगे दिस इज 9.58। ये नंबर मैंने चूज कर लिया। अब मैंने क्या किया, मैंने इस नंबर का जो है इन्वर्स ले लिया, रेसिप्रोकल कर दिया इसका। तो मैंने किया one point nine point five eight और जब इसको सॉल्व किया तो सॉल्व करने के बाद आ मेरे पास आ गया 0.104। ओके, ठीक है, इसको हम यहाँ लिख देते हैं, नंबर वन हो गया। अच्छा, इसको यदि मैंने दोबारा फिर से यदि इसका रेसिप्रोकल लिया तो क्या होना चाहिए, one upon zero point one zero four. यदि मैं इसको दोबारा रेसिप्रोकल करूं तो इसका आंसर 9.58 ही आना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं ना, आप 5 को एक बार उसका रेसिप्रोकल लो वो वन बाई फाइव आ जाएगा, पर जब वन बाई फाइव का फिर दोबारा से रेसिप्रोकल लेंगे तो क्या होगा, 5 आ जाएगा। ऐसा होना ही चाहिए, यदि तो, मैथमेटिक्स की करेक्टनेस के लिए तो ऐसा ही आंसर आना चाहिए। पर यहाँ देखिए अचंभा क्या है, आपने नंबर लिया 9.58, आपने उसका रेसिप्रोकल किया 0.104 आ गया, फिर दोबारा फिर से आपने इस एग्जाम्पल की तरह दोबारा फिर से इसका रेसिप्रोकल किया तो दुर्भाग्यवश क्या हुआ कि 9.58 ना आकर ये नंबर जो है 9.62 आ गया, यहाँ गड़बड़ हो गई। अब यदि मान लो इस तरीके से आप तीन या चार बार ऐसे अपनी इंटरमीडिएट स्टेप में कैलकुलेशन करते हैं तो होने क्या वाला है, एट the end बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई होगी। अब ज़रा देखें, इसको हम दोबारा फिर से ऑपरेट करते हैं। हम ऐसा करते हैं कि अगेन हम यहाँ इसको करते हैं रिपीटेडली, हम इसको दोबारा फिर से करते हैं। हमारे पास number once again n prime same number, this is 9.58। अब हम इसका रेसिप्रोकल लेते हैं, हमने किया nine one by nine point five eight किया और इसके पास इसके बाद हमने 0.104। अब देखिए यहाँ थी नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स जो हैं वो 3 थी, हमने फाइनल रिजल्ट में भी 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स को मेंटेन करके रखा। अब यदि हमने क्या किया, यहाँ हमारे पास ओरिजिनली थी number of significant figures 3, पर जब आपने इसका रेसिप्रोकल किया तो आपने इसकी जो नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स थी वो बढ़ा दी इस, क्योंकि यदि आप इसको भाग देंगे तो भाग देने के बाद यहाँ आ जाएगा वन पॉइंट ज़ीरो फोर फोर आता है, ठीक है। अब आप जरा इसको दोबारा फिर से इसका रेसिप्रोकल लीजिए, R prime is equal to one upon zero point one zero four four. अब यदि आप इसको इसका रेसिप्रोकल इस तरीके से लेते हैं तो आपका फाइनल आंसर दोबारा वापस 9.58 जो है वो रिप्रोड्यूस हो जाता है, ये रिप्रोड्यूस हो गया।
Final result is finally once again reproduced. This means ये जस्टिफाई करता है कि जब आपने इंटरमीडिएट स्टेप में कैलकुलेशन करनी है तो आपने क्या करना है कि नंबर ऑफ सिग्निफिकेंट फिगर्स के नंबर को मेंटेन करके नहीं रखना है। आपने यदि मान लो तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स आपके पास हैं, आप इंटरमीडिएट स्टेप में कैलकुलेशन कर रहे हैं तो आपको एक सिग्निफिकेंट फिगर ज़्यादा लेना है। यदि आपके पास सिग्निफिकेंट फिगर ओरिजिनली दो हैं तो इंटरमीडिएट स्टेप में आपने तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स तक कैलकुलेशन करनी है। यदि आपके पास ओरिजिनली डाटा में number of significant figures four है, इंटरमीडिएट स्टेप में आपने फाइव सिग्निफिकेंट फिगर्स तक जो है वो कैलकुलेशन को ले जाना है और अल्टीमेटली एट द एंड आपने उसको दोबारा फिर original number of significant figures तक रखना है। सो, ये एग्जाम्पल जस्टिफाई करता है, this example justify the idea to retain the one more extra digit, एक एक्स्ट्रा डिजिट आपको मेंटेन करके रखना है than the number of digits in the least precise measurements in the intermediate steps of the complex multi step calculation in order to avoid the additional error, ताकि एक एडिशनल एरर पैदा ना हो जाए in the process of rounding off the numbers. जब आपने नंबर को राउंड ऑफ करना है तो आपने इंटरमीडिएट स्टेप में एक सिग्निफिकेंट फिगर्स ऐड करके चलना है ताकि ये एरर बाद में नहीं आनी चाहिए। Okay, this is all about this video. I hope that you will enjoy this. Thank you.